आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community के इस नेशनल और इंटरनेशनल current affairs series में, जहां पर हम लोग Bilingual Current Affairs देखते हैं और 28 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर की जितनी भी महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं हैं वो सब हम देखने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। लेकिन शुरू करने से पहले 28 सितंबर से 3 अक्टूबर के क्वेश्चंस पहले हम लोग लास्ट क्लास को रिवाइज करते हैं। तो लास्ट क्लास में हमने जो current affairs के क्वेश्चन पढ़े तो उसको रिवाइज करते हैं। तो सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2022 किसने जीती है? तो सैफ यानी साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन, और ये जो वुमेन फुटबॉल कंपटीशन हुआ था इसको आज से पहले 5 बार लगातार भारत ने जीता, लेकिन जो सिक्स्थ एडिशन हुआ है वो किसने जीता है? वो बांग्लादेश ने जीता है। जो सिक्स्थ एडिशन हुआ है वो किसने जीता? बांग्लादेश ने जीता, और यही हमारे क्वेश्चन का सही जवाब भी है। तो 19 सितंबर 2022 को किसने सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब जीता है? बांग्लादेश ने खिताब जीता है। ये हमने पहला क्वेश्चन लास्ट क्लास में देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या देखा था, 19 से 24 सितंबर 2022 को अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर 2022 कहां आयोजित किया गया? तो ऑल इंडिया जो पुलिस जूडो क्लस्टर था, पहली बात मैंने आपको बताया था ऑल इंडिया पुलिस का मतलब है स्टेट और सेंट्रल लेवल की पुलिस फोर्सेज ने इस कंपटीशन में हिस्सा लिया था। और भले नाम में जूडो लिखा है लेकिन जूडो, कराटे, ताइक्वांडो, वुशु, तलवारबाजी यानी फेंसिंग, अलग अलग प्रकार के ये मार्शल आर्ट्स वाले गेम थे। और ये कहां पर आयोजित हुआ? तो ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ। यही हमने इसमें आंसर देखा था, तो ये भी हमारा क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 19 सितंबर 2022 को किस राज्य ने CM the Hesi web portal launch किया है? तो सीएम the Hesi web portal मैंने कहा था ये मणिपुर के सीएम बीरेंद्र सिंह साहब ने किया है। और इस सीएम the हेसी का मणिपुरी भाषा में मतलब होता है टू इन्फॉर्म सीएम, तो सीएम को सूचना देना। किसके बारे में सूचना देना? तो इनने क्या किया, एक हेल्पलाइन नंबर और एक वेब पोर्टल शुरू किया ताकि आप सीएम को सूचना दो कि कहीं कोई भ्रष्टाचार संबंधित गतिविधि तो नहीं हो रही। तो अगर कोई व्यक्ति को मणिपुर में किसी सरकारी कार्यालय में कोई भी प्रकार का भ्रष्टाचार दिखता है तो वो इस हेल्पलाइन नंबर पर या वेब पोर्टल पर लॉगिन करके कंप्लेन कर सकता है सीधे सीएम को। तो यही है सीएम the हेसी पोर्टल। किसने शुरू किया? मणिपुर के सीएम ने, बीरेंद्र सिंह ने। कौन सी फिल्म को पंचानवे अकादमी पुरस्कार यानी ऑस्कर में भारत की तरफ से ऑफिशियल एंट्री के रूप में भेजा गया? तो मैंने आपको बताया था गुजराती भाषा की फिल्म छेलो शो, तो लास्ट शो इसका मतलब होता है गुजराती भाषा की फिल्म में छेलो शो यानी लास्ट शो, अंतिम शो, और ये भारत की ऑफिशियल एंट्री है ऑस्कर में। कई लोगों का दिल टूटा, वो कह रहे थे आर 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 को भेजो, कुछ लोग कश्मीर फाइल्स को बोल रहे थे, लेकिन भारत ने किसको भेजा है? छेलो शो को। नेक्स्ट बात करें, वर्तमान में कौन सा देश Asia Pacific Institute of Broadcasting Development का अध्यक्ष है? Asia Pacific Institute of Institute of Broadcasting Development मैंने आपको बताया ये यूनेस्को का अंग है। मैंने आप बच्चों को ये बात बताई कि ये यूनेस्को का अंग है और मैंने आपको बताया इसका करंट चेयरमैन कौन है? इंडिया। और अब इंडिया का जो कार्यकाल है वो एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया, इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? इंडिया। तो कौन है Asia Pacific Institute of Broadcasting Development का करंट चेयरमैन? इंडिया है। पहले भी इंडिया था और अब एक वर्ष इसका कार्यकाल और बढ़ा दिया गया है। ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ये संस्थान करता क्या है? ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी कि जैसे इंटरनेट हो गया, जैसे हम लोग रेडियो की बात करें, टीवी की बात करें, तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को और कैसे बेहतर तरीके से लोगों के फायदे में इस्तेमाल करें, ये नीतियां बनाता है।
देश की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा किन दो शहरों के बीच शुरू होगी? तो नदी क्रूज सेवा, तो मैंने आपको बताया था 4000 किलोमीटर लंबी नदी क्रूज सेवा, भारत की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा वाराणसी और बोगीबील के बीच में शुरू होगी। तो मैंने आपको याद होगा ये बात बताई थी कि वाराणसी, वाराणसी जो कि उत्तर प्रदेश में है और बोगीबील जो कि आसाम में है, तो इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में 4000 किलोमीटर लंबी ये क्रूज सेवा होगी। क्रूज मुझे उम्मीद है आप जानते हैं, मैंने पिछले क्लास में बड़ा डिटेल बताया था कि क्रूज में क्या होता है, होटल भी होता है, रेस्टोरेंट भी होता है, यहाँ पे स्विमिंग पूल भी होता है, बार भी होते हैं, कसिनो भी होते हैं, थिएटर भी होते हैं, मतलब पूरा एंजॉयमेंट आप इस जगह के अंदर ले सकते हो। चलता फिरता पूरा का पूरा एक शहर होता है। तो ये है क्रूज। हालांकि हमारे यहाँ इंडिया में भी छोटे क्रूज चलते हैं, विदेशों में तो बहुत बड़े बड़े क्रूज चलते हैं और लोग यहाँ पर कई कई दिन, कुछ कुछ तो महीने महीनों का ट्रिप बना के जाते हैं क्रूज में। हाल ही में देश की दूसरी सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी कौन सी बनी है? तो जो अदानी समूह है उसने एसीसी सीमेंट और अंबुजा सीमेंट का टेक ओवर किया है, यानी उनका अधिग्रहण किया है। और इसी के साथ अदानी समूह अब देश की दूसरी सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी बन गई है। देश की सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी कौन सी है? मैंने आपको बताया था अल्ट्राटेक। तो जो अल्ट्राटेक है वो देश की सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी है अल्ट्राटेक। चलें नेक्स्ट बात आएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। डब्ल्यूटीए चेन्नई ओपन 2022 का एकल खिताब किसने जीता है? तो मैंने बताया चेन्नई ओपन, जाहिर सी बात है कहां पे हुआ, तो ये भारत में चेन्नई में हुआ। और लिंडा फ्रूविर्टोवा जो है इन्होंने जीता है ये चेन्नई ओपन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। हाल ही में कौन नॉर्थ चैनल को पार करने वाले पूर्वोत्तर क्षेत्र के पहले और सबसे अधिक आयु के भारतीय तैराक बन गए हैं? तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो एग्जाम में आएगा वह है कि सबसे उम्र दराज भारतीय तैराक, और मैंने आपको इनका नाम बताया था एल्विस हजारिका साहब। क्या बताया था? एल्विस हजारिका। तो ये है एल्विस हजारिका, लास्ट क्लास में भी हमने देखा था और हमने ये भी बात की थी इन्होंने नॉर्थ चैनल क्रॉस किया है। नॉर्थ चैनल 21 किलोमीटर का जो उन्होंने क्रॉस किया है और ये यूके में जो स्कॉटलैंड है और जो नॉर्थ आयरलैंड है इन दोनों के बीच में है। तो नॉर्थ आयरलैंड और स्कॉटलैंड के बीच में नॉर्थ चैनल है। ये मैंने आपको आखिरी क्लास में भी बताया था और आज एक बार फिर बता दिया। आज की क्लास में भी हम एक भारतीय तैराक के बारे में जिक्र करेंगे, वो नॉर्थ चैनल को पार करने वाले पहले दिव्यांग हैं, यानी पहले पैरा स्विमर हैं। तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। ये क्वेश्चन जो हमने लास्ट क्लास में देखा था ये क्या है? ये क्वेश्चन है कि एल्विस हजारिका भारत के सबसे उम्र दराज तैराक है और इन्होंने नॉर्थ चैनल पार किया है, ये एक बात हो गई। लेकिन आज मैं आपको एक और क्वेश्चन बताऊंगा कि नॉर्थ चैनल को पार करने वाले दिव्यांग, भारत के पहले दिव्यांग यानी पैरा स्विमर है ना, तो वो बात करेंगे हम लोग सत्येंद्र सिंह लोहिया। आज मैं आपको नाम बताने वाला हूं। 19 से 22 सितंबर तक ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2022 कहां आयोजित किया गया? तो जो ग्लोबल फिनटेक फेस्ट है वो कहां आयोजित किया गया? वो मुंबई में आयोजित किया गया। ये मैंने आपको बात बताई थी। तो ग्लोबल फिनटेक फेस्ट कहां पर आयोजित किया गया? मुंबई में आयोजित किया गया। चलें अब हमको current affairs देखना है, कौन सा 28 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर का current affairs हम लोग देख रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, 20 सितंबर 2022 को निम्नलिखित में से किसे पीएम केयर्स फंड का ट्रस्टी बनाया गया? अब देखो कुछ बच्चों को ये होगा सर 28 से 3 अक्टूबर के क्वेश्चन है, लेकिन कुछ कुछ प्रीवियस क्वेश्चन है। हाँ, ऐसा इसलिए ताकि जो जरूरी क्वेश्चन है जो उस समय हमें नहीं मिले लेकिन बाद में वो लाइमलाइट में आए तो उनको भी हमें नहीं छोड़ना है, इसलिए कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जहां पर आपको 28 सितंबर से पहले की भी डेट मिलेगी, लेकिन हमने उनको इसलिए लिया है ताकि आपका कुछ छूटे ना, ताकि बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव current affairs कवरेज हो। ऐसा ना हो कि डेट अगर आगे हो गई तो हम पुराने current affairs जो महत्वपूर्ण हो सकते हैं उनको छोड़ दें, नहीं, तो इसलिए हमने उनको भी कंसिडर किया है इस डेट में। भले हम लोग डेट 28 से 3 की बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ कुछ पुराने क्वेश्चन जो तब मिस हो गए उस उन वीडियोस में नहीं आ पाए पुरानी, तो उनको भी हमने कंसिडर कर लिया है। 20 सितंबर 2022 को निम्नलिखित में से किसे पीएम केयर्स फंड का ट्रस्टी बनाया गया है? तो पीएम केयर्स फंड का ट्रस्टी किसे बनाया गया है? रतन टाटा, करिया मुंडा, केटी थॉमस या सभी को? तो सही आंसर है उपरोक्त सभी, सभी को बनाया गया है ट्रस्टी। अब याद कीजिए PM cares fund, PM cares fund कब बनाया गया था? 2020 में 27 मार्च को बनाया गया था, जब कोरोना, जब महामारी अपने शुरुआती चरण में थी। याद कीजिए पहला लॉकडाउन लगा था 2020 में मार्च को, तो जब पहला लॉकडाउन लगा था सबकी हालत खराब थी, सब लोग घर के अंदर थे, तब पीएम केयर्स फंड बनाया था। और इसमें शुरुआती चरणों में बहुत लोगों ने पैसा डाला, फिर एक विवाद भी आया था कि जो सरकार है वो नहीं बता रही कि वो पैसा कहाँ कहाँ लगा रही है, तो कुछ लोगों ने बोला यार ये तो गलत है, हम लोगों ने पैसा दिया तो हमको मालूम भी होना चाहिए कि पैसा कहाँ कहाँ लगाया। खैर तब की बात और हो गई। अब क्या हुआ है कि कोरोना महामारी तो ऑलमोस्ट हमने देखा है कि हमने लगभग उस पर जीत हासिल कर ली है, लेकिन भविष्य में कोरोना महामारी जैसी कोई दूसरी महामारी ना हो, इसके लिए जो पीएम केयर्स फंड में जो बचा हुआ पैसा है उसमें रिसर्च और डेवलपमेंट करेंगे। लेकिन वो पैसा कौन देखेगा कि कहां जा रहे हैं? तो तीन लोगों को ट्रस्टी बनाया गया है। एक है रतन टाटा, आप सब लोग जानते हैं जो टाटा समूह है। इसके अलावा जो पूर्व न्यायाधीश है केटी थॉमस, एक इनको ट्रस्टी बनाया गया, पूर्व न्यायाधीश। नेक्स्ट करिया मुंडा साहब है जो पूर्व लोकसभा उपाध्यक्ष है ना, तो डेप्यूटी स्पीकर है। तो पीएम केयर्स फंड 27 मार्च 2022 को इसको निर्माण, इसका निर्माण किया गया। कारण क्या था? कोरोना महामारी से निपटारी के लिए। अब जो चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में इसको बनाया गया है, क्योंकि अब इसका जो मेन काम था वो हो गया है, लेकिन इसमें पैसा अभी भी बाकी है, तो जो पैसा है उसका क्या इस्तेमाल करेंगे तो आगे ऐसी कोई महामारी ना आए। तो वर्तमान उद्देश्य क्या है? भविष्य में कोरोना जैसी गंभीर समस्या से निपटना, और इसलिए तीन लोगों को ट्रस्टी बनाया गया, रतन टाटा, केटी थॉमस और करिया मुंडा। तो इसका सही जवाब है उपरोक्त सभी। चलो नेक्स्ट बात करेंगे, हाल ही में कौन नॉर्थ चैनल पार करने वाले एशिया के पहले पैरा स्विमर बन गए? अभी अभी मैंने आपको बताया कि सबसे उम्र दराज के भारतीय तैराक एल्विस हजारिका, वो एक अलग बात है, उनने भी नॉर्थ चैनल क्रॉस किया। लेकिन अब क्वेश्चन बोलता है दिव्यांग की बात बताएं, पैरा स्विमर की बात बताएं, तो सत्येंद्र सिंह लोहिया, बड़ी इंस्पायरिंग इनकी जर्नी है। बचपन में बचपन में इनको बोल दिया गया था कि तुम तो स्विमिंग कर ही नहीं सकते, तुम छोड़ दो। बताओ ऐसा व्यक्ति जिनको बोल दिया गया तुम स्विमिंग कर ही नहीं सकते क्योंकि दिव्यांग है, ऐसे व्यक्ति की मिसाल देखिए आप कि इन व्यक्ति ने नॉर्थ चैनल को क्रॉस किया है। तो ये है दिव्यांग, क्या नाम है इनका? सत्येंद्र सिंह लोहिया। भले पैरों से दिव्यांग हो, लेकिन यकीन मानिए इनका जो दिमाग है वो आपसे और मुझसे, हम हजारों लोगों से बेहतर है, हम लाखों लोगों से बेहतर है। तो ये पांव से दिव्यांग है, है ना, लेकिन इनका दिमाग, इनकी will power हम सबसे कई ज्यादा बढ़ के है। तो निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति को हमारा सलाम, क्योंकि यकीन मानिए नॉर्थ चैनल को लगातार क्रॉस करना है स्विमिंग करके, इक्कीस किलोमीटर स्विमिंग आदमी का बिल्कुल मतलब शरीर थक जाता है और यहाँ तो भाई ये दिव्यांग है, उसके बाद भी पार किया है, तो निश्चित रूप से बहुत बड़ी बात है। तो सत्येंद्र सिंह लोहिया साहब ये हैं और इनको कई अवार्ड वैसे भी मिल चुके हैं। क्या आप जानते हैं ये देश के ऐसे पहले दिव्यांग भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्हें तेंजिंग नॉर्गे एडवेंचर अवार्ड से सम्मानित किया गया। एडवेंचर अवार्ड, एडवेंचर जो अवार्ड है तेंजिंग नॉर्गे एडवेंचर अवार्ड, ये दिए जाते हैं एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए। एडवेंचर स्पोर्ट्स बड़े टफ स्पोर्ट होते हैं, जैसे रॉक क्लाइंबिंग हो गया, जैसे पैराग्लाइडिंग हो गया, या जैसे माउंटेन बाइकिंग हो गया, माउंटेन पे बाइक चलाओ, तो ये अलग अलग प्रकार के जो एडवेंचर स्पोर्ट्स होते हैं, तो इनको तेंजिंग नॉर्गे एडवेंचर सम्मान मिला है और ये पहले दिव्यांग खिलाड़ी हैं जिनने ये हासिल किया है। सत्येंद्र सिंह लोहिया साहब है कहां से? तो ये मध्य प्रदेश से है। उपलब्धि इन्होंने इंग्लिश चैनल भी कुछ समय पहले पार किया था, है ना, अभी तो नॉर्थ चैनल पार किया है। वर्तमान में नॉर्थ चैनल पार करने वाले एशिया के पहले पैरा स्विमर। और जो नॉर्थ चैनल है, जो उत्तरी चैनल है, उसकी लंबाई कितनी है? तो 21 किलोमीटर लंबाई है। ये बात मैंने आपको बार बार बताइए। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। ई कॉमर्स कंपनी अमेजॉन ने भारत में अपना पहला सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित करने की घोषणा की है? तो राजस्थान में घोषणा की है। अमेजॉन आप सब जानते हो, अमेजॉन उसके हेड कौन है, अमेजॉन किसने, संस्थापक कौन है, कौन संस्थापक है? तो जेफ बेजोस साहब संस्थापक है। और आपको मैं बता दूं इसके सीईओ कौन है, एंडी जेसी। तो जो एंडी जेसी साहब है वो है इसके सीईओ। और अमेजॉन ने घोषणा की है कि वो दुनिया में अपना पहला सोलर पावर प्लांट कहां पर लगाएंगे? राजस्थान में लगाएंगे। इससे पहले इनका कोई सोलर पावर प्लांट दुनिया में नहीं है, तो अभी राजस्थान में लगाएंगे और वहीं से सीधे पावर लेंगे। तो ये अच्छी बात है, प्राइवेट कंपनीज भी इस पर्टिकुलर दिशा में कूद रही है, अब सरकार पर ही निर्भर नहीं है। और ये कितने मेगावाट का होगा? तो 420 मेगावाट का ये होने वाला है, ये भी हमने अच्छे से देख लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। 22 सितंबर 2022 को नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार ने स्वदेशी डाइविंग सपोर्ट वेसल आईएनएस निपुण को कहां पर लॉन्च किया? बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। तो देखो क्या है ना कि दो वेसल को अभी लॉन्च किया गया है, एक का नाम है आईएनएस निपुण और दूसरे का नाम है आईएनएस निस्तार। क्या नाम है? निस्तार और निपुण। अच्छे से सुनना, निपुण और निस्तार, जिनमें से यहां पर आपको तस्वीर दिख रही है निस्तार की। तो निस्तार और निपुण इन दोनों को लॉन्च किया है, साथ में लॉन्च किया है, विशाखापट्टनम में लॉन्च किया। और इनका एम सुनिएगा, इनका एम है डीप सी मिशन। क्या एम है? Deep sea mission. Deep sea mission क्या होता है सर? डीप सी मिशन का मतलब होता है, डीप सी मिशन का मतलब होता है असल में जो हमारा समुद्री तल है, जो ओशियन फ्लोर है, वो खजाना है, वो खजाना है बहुत सारे खनिजों का जिनका इंडस्ट्रियल यूज, जिनका औद्योगिक यूज हो सकता है। दूसरी बात, ये जो समुद्री तल है ये खजाना है ऐसे बहुत सारे मॉलिक्यूल्स का जो कि न जाने कितनी हमारी दुनिया की बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। ये ऐसे ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जिनको आज तक हम लोग इंसान जानता ही नहीं है, वहां पर मौजूद है। सर हम लोग क्यों नहीं जानते? क्योंकि हम लोग कभी इतना नीचे एक्सप्लोर नहीं कर पाते, क्योंकि समुद्री तल तक पहुंचना बहुत बड़ी बात है। और अब धीरे धीरे दुनिया ऐसी टेक्नोलॉजी बना रही है कि वो समुद्री तल से ऐसे खनिजों और ऐसे मॉलिक्यूल्स को निकाल पाए। और उसी दिशा में भारत ने क्या किया है, निपुण और निस्तार बनाए हैं। इनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी, इन जहाजों के पास ऐसी टेक्नोलॉजी और ऐसा इक्विपमेंट है कि ये बिल्कुल समुद्री तल से नीचे से ला सकते हैं खनिज और ऐसे मॉलिक्यूल जो कई बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। तो ये इसमें काम की बात है। तो ये क्या है? स्वदेशी डाइविंग सपोर्ट वेसल्स डीप सी मिशन में इनका उपयोग। निर्माण किसने किया है? हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने निर्माण किया है। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड कहां की कंपनी है? तो विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में इनका हेडक्वार्टर है और यही विशाखापट्टनम से इन दोनों को रिलीज भी किया गया है। तो कंपनी जिसने बनाया वो भी विशाखापट्टनम बेस्ड है और जहां से इनको लॉन्च किया वो भी विशाखापट्टनम है। अच्छा, नौसेना प्रमुख, तो अभी क्वेश्चन में भी नाम था इनका आर हरि कुमार, ये कौन है? नौसेना प्रमुख है, ये भी मैंने आपको बता दिया। अभी हम सब रिवाइज भी करेंगे, परेशान मत होना। हाल ही में आरईसी को महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। अब भारत में कितनी महारत्न कंपनी है? सबसे पहली बात, ये महारत्न क्या होता है? देखो, जो अच्छी कंपनियां होती ना, सरकारी अच्छी कंपनियां, उनको तीन कैटेगरी में अच्छी कंपनियों को रखा जाता है। अच्छी सरकारी की बात हो रही है, कौन कौन? मिनी रत्न, नवरत्न और महारत्न। क्या बोला मैंने? मिनी रत्न, नवरत्न और महारत्न। अब सर कैसे डिसाइड होता है कि कौन सी अच्छी सरकारी कंपनी जो अच्छा परफॉर्म कर रही है वो इनमें किसमें फॉल होगी? देखो, जैसे जैसे कोई कंपनी सरकार को बहुत अच्छा प्रदर्शन करके दिखाती है, जिसका मैनेजमेंट बहुत अच्छा है और जो प्रॉफिट लगातार अच्छा कमा के दे रही है, तो इन कैटेगरी में फॉल करती है। जैसे जैसे ऊपर अच्छा प्रॉफिट कमाती जाएगी, अच्छे फैसले लेती जाएगी, वैसे वैसे सरकार इनको अपग्रेड करती जाती है। और सबसे टॉप मोस्ट सरकारी कंपनियों के लिए जो कैटेगरी है वो है महारत्न कंपनी। और अभी तक देश में अब कितनी महारत्न कंपनी हो गई है? बारह। अभी तक ग्यारह थी, लेकिन रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन आरईसी यानी रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन के आने के बाद अब बारह महारत्न कंपनियां हो गई। सुनिएगा, जैसे जैसे आप महारत्न में आ जाओगे या कोई भी कैटेगरी में जैसे जैसे ऊपर आते जाओगे ना, सरकार उतना ज्यादा आपको फ्रीडम देती है। सरकार को भरोसा हो जाता है कि हाँ ठीक है, तुम लोग बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हो। जैसे वो सरकारी कोई भी कंपनी जैसे आरईसी, अब आरईसी कंपनी का जो भी मैनेजमेंट रहा होगा, इसने इतना अच्छा परफॉर्म किया कि अब ये इससे पहले पता ही कहां थे, इससे पहले नवरत्न में थे, अब नवरत्न से महारत्न हो गए, तो अब इनको पांच हजार करोड़ रुपए तक का अब ये निवेश कर सकते हैं बिना सरकारी मंजूरी के। वैसे जो कंपनियां इस श्रेणी से बाहर होती है उनको कोई भी निवेश करना होगा ना तो उनको सरकार से पूछना पड़ेगा। लेकिन जैसे जैसे आपका अपग्रेडेशन होता रहता है, आप पर सरकारी बंधन कम होते जाते हैं, सरकार आप पर ज्यादा विश्वास करती है कि हाँ यार ये लोग अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं इसलिए इनको छूट दो। तो महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न सरकार की मंजूरी के बिना कम क्रमशः पांच हजार करोड़, एक हजार करोड़ और पांच सौ करोड़ तक निवेश कर सकते हैं। तो अगर कोई महारत्न की कैटेगरी में आता है तो बिना सरकारी परमिशन के पांच हजार करोड़ रुपए तक का निवेश कर सकता है। मतलब सरकार उसको परेशान नहीं करती, पांच हजार करोड़ रुपए तक का तुम कहीं पर भी निवेश करो, इंडिया के बाहर निवेश करो, इंडिया के अंदर निवेश करो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो क्योंकि सरकार को भरोसा हो गया, क्योंकि ये महारत्न बन गई, तो सरकार को इसके मैनेजमेंट, इसके लोगों पर भरोसा है कि गलत फैसला नहीं लेंगे। तो अगर ये बोलते हैं कि हमको कोई दूसरी कंपनी खरीदनी है, पांच हजार करोड़ के अंदर तक खरीद लो, आपको कहीं निवेश करना है पांच हजार करोड़ तक आप खरीद लो, कोई दिक्कत सरकार को नहीं होती है। भाई सिंपल है, जैसे आप डिप्टी कलेक्टर हो, तो अगर आप बच्चों को नहीं मालूम तो मैं बताऊं, अगर आप डिप्टी कलेक्टर हो और कई वर्ष आप बहुत अच्छा परफॉर्म करते हो, आपकी रिपोर्ट बहुत अच्छी है, आप भ्रष्टाचार पे कोई केस आपके ऊपर नहीं है, लोग आपको बहुत पसंद करते हैं, ऐसी स्थिति में आप आईएएस में भी प्रमोट हो सकते हो। लेकिन हर कोई प्रमोट नहीं होता, वही व्यक्ति जिसका रिपोर्ट कार्ड बहुत अच्छा हो लगातार कई वर्षों तक। चलो, तो रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन अब ये महारत्न बन गई है, इसकी स्थापना 1969 में हुई। इसका जो मोटो है, जो ध्येय वाक्य है, वो है असीमित ऊर्जा अनंत संभावनाएं, और मैंने आपको तीनों में डिफरेंस बता दिया। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर अब हम लोग तेजी से आएंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में भारत और अमेरिका के तट रक्षक बलों ने कहां पर संयुक्त एक्सरसाइज अभ्यास का आयोजन किया है? तो भारत और अमेरिका की फोर्सेस ने अभ्यास एक्सरसाइज को आरंभ किया है। तो ये हो गया अभ्यास इंडिया और यूएस से, आयोजन कहां किया गया? चेन्नई में किया गया, यही इसका सही जवाब है, चेन्नई। अच्छा अब देखो इंडियन कोस्ट गार्ड के हेड कौन है? तो जो भारतीय तट रक्षक महानिदेशक है उसके हेड कौन है? वीरेंद्र कुमार पड़ानिया। क्या नाम है? वीरेंद्र कुमार पड़ानिया। अब ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको भारत और यूएसए के जो अलग अलग युद्ध अभ्यास है उनके बारे में मैं एक बार चर्चा कर लूं आपसे, क्योंकि यूएस आप सबको मालूम है भारत का बड़ा करीबी दोस्त है। सबसे पहले वज्र प्रहार, तो ये जो वज्र प्रहार है इसको वज्र प्रहार भी कहते हैं। तो वज्र प्रहार जो है, ये वज्र प्रहार एक्सरसाइज इंडिया और अमेरिका की एक्सरसाइज है, हाल ही में अगस्त में हुई थी। इसमें दोनों देशों की वज्र प्रहार में स्पेशल फोर्सेस हिस्सा लेती हैं। स्पेशल फोर्सेस वो फोर्सेस होती हैं जैसे कोई सीक्रेट ऑपरेशन करना हो या आतंकवादी रोधी एंटी टेररिस्ट स्पेशल ऑपरेशन हो, उसमें भाग लेने वाली जो फोर्सेज होती है उनको स्पेशल फोर्सेस बोलते हैं। और वज्र प्रहार, जो वज्र प्रहार एक्सरसाइज है उसमें इंडिया और यूएस अभी हाल ही में अगस्त में थे और हिमाचल प्रदेश में ये एक्सरसाइज हुई थी। अच्छा दूसरी एक्सरसाइज की बात करें टाइगर ट्रायम्फ अभ्यास, तो ये जो टाइगर ट्रायम्फ अभ्यास है ये भी इंडिया और यूएस का है, लेकिन ये डिजास्टर रिलीफ यानी आपदा राहत अभ्यास है। ये स्पेशल फोर्सेस वाला था वज्र प्रहार, जबकि आपदा राहत वाला कौन सा है? Tiger triumph. Cope India, cope India जो है वो इंडिया और यूएस की, इंडिया और अमेरिका की वायुसेना के बीच में होने वाला अभ्यास क्या है? Cope India. Red flag, red flag में अमेरिका बहुत सारे देशों को बुलाता है, भारत भी उनमें से एक है। और युद्ध अभ्यास, युद्ध अभ्यास भारत और अमेरिका का जो थल सेना, जो नॉर्मल आर्मी जिसको हम बोलते हैं ना आर्मी, जो लैंड आर्मी होती है, तो उसकी बात यहां पे हो रही है। तो भारत और इंडिया, भारत और यूएस की जो लैंड फोर्सेज होती है, जो थल सेना होती है, वो युद्ध अभ्यास में पार्टिसिपेट करती है, ठीक है। और अभी जो केवल अभ्यास है, जो केवल अभ्यास है वो क्या है? भारतीय तट रक्षक और जो इंडियन, जो हमारे भारतीय तट रक्षक दल है और जो यूएस है उनका, उनके बीच का है। तो मैंने आपको अलग-अलग बता दिया है ना। वायुसेना का है जो दोनों देशों का, उसको हमने बोल दिया कोप इंडिया, जो थल सेना का उसको हमने बोला युद्ध अभ्यास, जो केवल अभ्यास है वो हमने बोला भारतीय तट रक्षक और जो यूएस है उनके बीच। चले, किस देश ने प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल पर WHO special programme पुरस्कार 2022 जीता है? भारत ने जीता है। क्या जीता है? WHO special programme award. क्यों जीता है? क्योंकि भारत ने हाइपरटेंशन को कम करने के लिए बहुत अच्छा प्रयास किया है। हाइपरटेंशन, अत्यधिक ब्लड प्रेशर के कारण हाइपरटेंशन होता है और उसी हाइपरटेंशन को कम करने की दिशा में WHO special programme पुरस्कार किसको मिला है? भारत को मिला है। तो इसका सही जवाब है Bharat. WHO special programme India को मिला हाइपरटेंशन के लिए, WHO ने दिया है। WHO में किसने दिया? डॉक्टर टेड्रोस एधनॉम। तो ये आपने कोविड के टाइम पर ये फेज बड़ा देखा होगा, बहुत बार इनकी आलोचना भी हुई क्योंकि केवल डराने का काम करते थे कि अरे अरे अभी तो वैक्सीन भी नहीं बन रही है और भी भयानक होगा, कोरोना वायरस के अलग अलग वेरिएंट आएंगे, बहुत डराया था लोगों को इनने। तो इनकी काफी आलोचना भी हुई थी कि यार तुम WHO तुम कुछ सोल्यूशन तो दे नहीं रहे हो।
और तुम डरा लग रहे हो। तो यही है वो व्यक्ति डॉक्टर टेड्रोस एधनोम, और इन्हों ही, इन्होंने ही भारत को आप देख सकते हो कि ये सम्मान दिया है। कौन सा है? डब्ल्यू एच ओ स्पेशल प्रोग्राम पुरस्कार। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 1948 में हुई और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा। ये हेडक्वार्टर बड़ा कॉमन तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है, तो उसको दिमाग में रखें। तो डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर जिनेवा, स्थापना 1948 में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, किस राज्य सरकार ने भारत के पहले डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व को अधिसूचित किया है? तमिलनाडु ने अधिसूचित किया है डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व। ये जो डुगोंग है इसको सी काउ, सी काउ यानी समुद्री गाय भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हो बड़ा ही शांत किस्म का जानवर है सी काउ। अब आप देखो ऐसा अभी भी लग रहा है कि स्माइल कर रहा है, कर रहा है ना, अलग ही देखो स्माइल कर रहा है। सी काउ बड़ा शांत किस्म का जानवर है, लेकिन इनकी संख्या बड़ी कम हो गई है और इसलिए इनको प्रोटेक्ट करने के लिए, इनको संरक्षित करने के लिए अब हमने देखा कि तमिलनाडु ने अधिसूचित किया है। किसको अधिसूचित किया है? तो इनके नाम पर एक कंजर्वेशन रिजर्व बनाई है, संरक्षण रिजर्व बनाई है। सी काउ होता है डिगोंग और ये स्तनधारी यानी मैमल होता है। आईयूसीएन की जो रेड डेटा बुक है उसमें ये वल्नरेबल यानी असुरक्षित कैटेगरी में आता है। मैं आप सभी बच्चों को सारी चीजें बताऊंगा। अभी मैं आपको आईयूसीएन की जो रेड डेटा बुक की जो लिस्ट है ना, मैं आपको उनका जो मुख्य पांच जो कैटेगरीज होती है उनके बारे में डिटेल में चर्चा करवाने वाला हूं। बिल्कुल परेशान मत होना, वल्नरेबल कौन सी कैटेगरी सब बताएंगे। पहले इसको एक बार एक टॉपिक को खत्म करते हैं, तो सुनिएगा। तो ये इंडिया का पहला कंजर्वेशन डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व है, तमिलनाडु में अधिसूचित, और पाक बे में ये मौजूद है। पाक बे कहां पर है, ध्यान से सुनना। तो ये है आपका भारत, ये हो गया भारत, ये हो गया आपका श्रीलंका। तो भारत और श्रीलंका के बीच में यहां पर आप देख सकते हो पाक बे, तो यहीं पर अधिसूचित किया है तमिलनाडु ने डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व। डुगोंग मैंने आपको दिखा दिया, पाक बे भी मैंने आपको बता दिया। अब आईयूसीएन की वो लिस्ट समझना। देखो आईयूसीएन ने जो लिस्ट है, जो अलग अलग प्लांट्स और एनिमल्स हैं, है ना, जो अलग अलग जीव जंतु, तो उनको उन्होंने क्या किया है, मुख्य रूप से पांच कैटेगरी में हमको पढ़ना है। और भी है लेकिन जो काम के वो पांच है। सबसे पहले क्या है, एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त, यानी वो कोई ऐसा जानवर जिसका कोई भी सदस्य दुनिया में कहीं नहीं मिलता है। जैसे आपने नाम सुना होगा डोडो, शायद आपने नाम सुना होगा, है ना, पहले एक पक्षी हुआ करता था डोडो, पूरी तरीके से अब खत्म हो चुका है। तस्मानियन टाइगर, या एक आपने एलिफेंट जैसा एक सुना होगा मैमथ, मैमथ अगर आपने कभी सुना हो, मैमथ जो एलिफेंट होता था वो भी अब एक्सटिंक्ट हो चुका है। तो एक्सटिंक्ट यानी जाति का कोई भी जीवित सदस्य नहीं बचा है, तो तब ऐसे जानवर को या ऐसे पौधे को हम क्या कहते हैं, विलुप्त कैटेगरी, एक्सटिंक्ट कैटेगरी। फिर है वन विलुप्त। वन विलुप्त का क्या मतलब होता है कि वनों से विलुप्त हो गया है, लेकिन इंसान ने उसको अभी कोई लेबोरेटरी में, कोई लैब में या कोई चिड़ियाघर में अभी जीवित रखा हुआ है, लेकिन वनों से खत्म हो गया है, है ना, वनों से खत्म हो गया है, लेकिन अभी कहीं लैब वगैरह में जीवित है, चिड़ियाघर में जीवित है। इसका एक अच्छा उदाहरण है जावा का राइनो। तो जो जावा का जो गेंडा होता है ना, जावा राइनोसेरोस, जावा का जो गेंडा होता है वो इसका एक अच्छा उदाहरण है। इसके अलावा सुमात्रा का एलिफेंट, सुमात्रा का जो हाथी है वो भी एक्सटिंक्ट इन दी वाइल्ड है, तो उनको हम लोगों ने बस चिड़ियाघरों में और लेबोरेटरी में इंसान ने अपनी निगरानी में रखा है कि कहीं ये भी खत्म ना हो जाए, अन्यथा वो वनों से खत्म हो चुके हैं। चलिए नेक्स्ट बात करें। अच्छा, ये तो पूरी तरीके से खत्म हो गए, विलुप्त वाले वो तो कहीं पर भी नहीं मिलते, ना वन में, ना लैब में, ना चिड़ियाघर में, सब जगह से खत्म। ये वनों से खत्म हो गए लेकिन लैब वगैरह में मिलते हैं, चिड़ियाघर में मिलते हैं। घोर संकटग्रस्त यानी क्रिटिकली एंडेंजर्ड।
जाति का वनों से विलुप्त होने का घोर खतरा बना हुआ है। तो हमने क्या बोला, घोर संकटग्रस्त जब वनों से खत्म होने का घोर खतरा बना हुआ है। यह भी वनों में है लेकिन बहुत कम संख्या में है, और अगर हमने उनको यहां से नहीं बचाया तो वो इस कैटेगरी में फॉल कर जाएंगे, यानी वाइल्ड से एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, है ना, और हो सकता है इस कैटेगरी में चले जाए कि हर जगह से एक्सटिंक्ट हो जाए। तो ये घोर संकटग्रस्त कुछ ऐसे जानवर या कुछ ऐसे पौधे जो वनों से विलुप्त हो गए हैं, वनों से विलुप्त होने का जिन पर घोर खतरा बना हुआ है। तो यहां पे शब्द क्या है, घोर, तो यहां पर भी ये घोर, यहां पर भी घोर। अगला संकटग्रस्त यानी एंडेंजर्ड, जाति का वनों से विलुप्त होने का खतरा बना हुआ है। अब ध्यान से सुनना, तो यह है घोर खतरा और यह है केवल खतरा। और नेक्स्ट हम देखेंगे असुरक्षित या वल्नरेबल, जाति का वनों से संकट हो जाने की संभावना है। तो देखो शब्दों का खेल है, यहां पर हमने बोला वनों से गायब हो जाने की संभावना है, यहां पर खतरा है, यहां पर घोर खतरा है, यहां पे वनों से आप गायब हो ही गए हो और यहां पे हर जगह से गायब हो गए हो, है ना। और जो हमारी डुगोंग है, जो हमारी डुगोंग है वो कौन सी कैटेगरी में, असुरक्षित यानी वल्नरेबल कैटेगरी में मौजूद है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। हाल ही में कौन हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष चुने गए हैं? तो दिलीप तिर्की साहब चुने गए हैं नए अध्यक्ष। ध्यान से सुनना, जो दिलीप तिर्की साहब हैं इनको 2004 में पद्मश्री से सम्मानित भी किया गया। और मैं आपको इनके चुनाव के बारे में बात बताता हूं। असल में क्या होता है, अलग अलग राज्य अपने लोगों को नॉमिनेट करते हैं कि हम चाहते हैं ये बने, हम चाहते हैं ये बने, फिर वोटिंग होती है। लेकिन जहां पर ओडिशा के जो ओडिशा का जो वो था प्रतिनिधित्व उनको देना था, तो जहां पर ओडिशा ने प्रतिनिधित्व इनका दिया कि हम लोग, हमारा कैंडिडेट ये है, हम दिलीप तिर्की साहब को नॉमिनेट करते हैं, तो वहां पर बाकी राज्यों ने अपने नाम पीछे ले लिए, जो दिखाता है कि कितना सम्मानित व्यक्ति है ये, है ना, और कितना लोकप्रिय व्यक्ति है ये कि भाई दूसरे राज्यों ने, जैसे उत्तर प्रदेश, झारखंड ने अपने नाम ही वापस ले लिए और जिसकी वजह से ये निर्विरोध चुने गए। तो ये दिखाता है इनकी लोकप्रियता। दिलीप तिर्की साहब हॉकी इंडिया, और हमने देखा कि ये स्थापना 2009 में हुई थी, हॉकी इंडिया की स्थापना 2009 में हुई थी, उसके अध्यक्ष के रूप में दिलीप तिर्की साहब चुने गए हैं। मुख्यालय हॉकी इंडिया का दिल्ली में है। अच्छा, सर्वाधिक हॉकी के मैच इन्होंने ही खेले दिलीप तिर्की साहब ने, भारतीय टीम के भारतीय टीम के पास्ट में कप्तान भी रह चुके हैं। अब मेन बात करें, अगला जो विश्व कप है हॉकी का वो उड़ीसा में होगा। आप सभी को बच्चों को वैसे भी मालूम होना चाहिए, ओडिशा भारत में सबसे ज़्यादा डेवलप्ड है हॉकी के रिस्पेक्ट में। इनफैक्ट ऐसे ऐसी स्टेडियम और ऐसी ऐसी फैसिलिटी हॉकी के लिए मौजूद हैं इंडिया के ओडिशा में जो कि इंटरनेशनली भी मौजूद नहीं है। तो आप इसको कह सकते हो हब है हॉकी का, गढ़ है हॉकी का, क्या ओडिशा, और वहीं के हैं दिलीप तिर्की साहब। चलें, हाल ही में किसे एशियन पाम ऑयल अलायंस का पहला अध्यक्ष चुना गया है? Asian palm oil palm oil alliance. अब ध्यान से सुनना, ये बड़ी इंटरेस्टिंग से ये खबर है। असल में क्या किया है, भारत दुनिया का सबसे बड़ा जो पाम ऑयल आयातक है और सबसे बड़ा उपभोक्ता भी भारत है। तो पाम ऑयल सबसे ज्यादा कौन कंज्यूम करता है, उपभोक्ता कौन है? भारत। और सबसे बड़ा जो निर्यातक है, जो सबसे बड़ा बेचने वाला है, वो इंडोनेशिया है। इनफैक्ट इंडोनेशिया और मलेशिया मिलके 90% दुनिया में यही लोग उत्पादन करते हैं पाम ऑयल का। अब समस्या यह है कि ये लोग अपनी तानाशाही करते हैं। अभी क्या किया इंडोनेशिया ने, कुछ समय पहले इंडोनेशिया ने बैन लगा दिया था कि हम निर्यात करेंगे नहीं। अब पाम ऑयल ऐसी चीज है जिसके निर्यात बंद होने से सीधे के सीधे हमारे किचन में डायरेक्ट फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पाम ऑयल ऐसे ऐसे प्रोडक्ट में जाता है जो हमारे आम जीवन में यूज में है, और वो हमको पता भी नहीं है कि ये उसमें डलता है, इसलिए इसको अदृश्य तेल भी कहते हैं। सुनिएगा, जैसे डिटर्जेंट, जैसे प्लास्टिक, जैसे कॉस्मेटिक, जैसे साबुन, इन सब में पाम ऑयल होता है और ये हमारे रोज के जीवन में इस्तेमाल होते हैं। और जब इंडोनेशिया ने बैन लगा दिया था कि वो निर्यात नहीं करेगा, सबसे बड़ा वही उत्पादक है, सबसे बड़ा निर्यातक भी वो, जब उसने बैन कर दिया तो बहुत दिक्कतें हुई हमारी इंडस्ट्रीज को और कई सामान महंगे हो गए। अब भारत ने क्या किया है, भारत ने बनाया है जो बड़े-बड़े उपभोक्ता हैं उनका समूह, ताकि इंडोनेशिया, मलेशिया जैसे देश हमको ब्लैकमेल ना करें। तो भारत ने क्या किया है कि जो बड़े-बड़े देश हैं जो आयात करते हैं और जो उपभोक्ता हैं इनके, जैसे इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, इनका एक यूनियन बना लिया। ये कुछ नहीं, ये ग्रुप में इनका कहने का मतलब है कि हम बार्गेनिंग करेंगे, जो हमको दोनों देशों में से ज्यादा सस्ता देगा हम उससे खरीदेंगे। तो इंडोनेशिया और मलेशिया भी अपनी तानाशाही करते हैं, लेकिन इनने बोला कि हम भाई उससे खरीदेंगे जो हमको सस्ता देगा। तो कुल मिला के खरीदने वालों का ये एक यूनियन है कि जो हमको सस्ता देगा तो हम ग्रुप में बार्गेनिंग करने वाले हैं, तो जो हमको सस्ता देगा हम उससे खरीदेंगे। ये है इस एशियन पाम ऑयल अलायंस को बनाने का मतलब। और इसके पहले अध्यक्ष के रूप में अतुल चतुर्वेदी साहब को चुना गया है। यही इसका क्वेश्चन का सही जवाब है। कितने देश इसमें शामिल है? इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल। बताओ, पाकिस्तान को भी शामिल कर लिया। पाम ऑयल का सबसे बड़ा उत्पादक देश इंडोनेशिया और सबसे बड़ा उपभोक्ता देश कौन है? भारत। इसलिए भारत ने बोला कि भाई हम ऐसे नहीं सहेंगे। इनफैक्ट क्या आप जानते हो, कुछ समय पहले कैबिनेट ने कैबिनेट ने 11,000 करोड़ रुपए की मंजूरी भी दी है ताकि भारत में ही हम लोग पाम ऑयल को प्रोड्यूस करें, यहीं पर उत्पादन करें पाम ऑयल का। उसके लिए जो ताड़ के पेड़ होते हैं उनको लगाया जाना भारत में शुरू किया गया है। तो भारत अब ये भी प्रयास कर रहा है कि किसी पे निर्भर ही ना रहे, और अगर ऐसा हो जाता है तो काफी अच्छी बात होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। हाल ही में किसने e learning platform Bharat Vidya का शुभारंभ किया? क्योंकि बीच में गैप काफी हो गया हम लोगों का, इसलिए नंबर ऑफ क्वेश्चन आज थोड़े से ज्यादा है, बस दो क्वेश्चन बचे हैं, है ना। ये सेकंड लास्ट है, फिर एक लास्ट आएगा। हाल ही में किसने e learning platform Bharat Vidya का शुभारंभ किया है? तो भारत विद्या का शुभारंभ किया है निर्मला सीतारमन जी ने। ये भारत विद्या जो प्लेटफॉर्म है असल में क्या है? भारत विद्या नाम से दिख रहा है, तो भारत से संबंधित यहां पर क्या-क्या पढ़ाया जाएगा? भारतीय संस्कृति, भारतीय फिलोसफी यानी दर्शन, भारतीय इतिहास को बढ़ावा दिया जाएगा, पढ़ाया जाएगा और इस प्रकार उसको संरक्षित किया जाएगा। यहां पर पेड कोर्स भी है, फ्री कोर्स भी है। मैं आपको कुछ उदाहरण देता हूं, जैसे वेद पढ़ाएंगे, महाभारत पढ़ाएंगे, इसके अलावा कालिदास साहब के बारे में पढ़ाएंगे। तो भारत का जो इतिहास है, जो संस्कृति है, वो भारत विद्या प्लेटफॉर्म से पढ़ाया जाएगा। निर्मला सीतारमन जी ने इसकी घोषणा की है, इनने इसको लॉन्च किया। अच्छा, इसको किसने निर्माण किया है? तो भंडार भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट, जिसको हम लोग शॉर्ट में क्या बोलते हैं, बोरी। यहां पर आपको दिख भी रहा है भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट, उसी इंस्टीट्यूट ने इसका निर्माण किया है। बस लॉन्च सीतारमण जी ने किया है। किस राज्य ने बेटियों की सुरक्षा के लिए हाल ही में हमर बेटी हमर मान अभियान शुरू करने की घोषणा की है? तो हमर बेटी हमर मान, इसकी घोषणा की है छत्तीसगढ़ के सीएम साहब ने। अब छत्तीसगढ़ ने इसकी घोषणा क्यों की है? तो जाहिर सी बात है, जो महिलाओं की सुरक्षा का लेकर जो मुद्दा है वो हमारे देश में काफी संवेदनशील है और इसलिए काफी अच्छी पहल है। अब मैं आपको ये बताता हूं क्यों अच्छी पहल मैंने आपको इसके लिए कहा है, सुनिएगा। तो सबसे पहली बात, इसमें इसमें जो हम पहला पॉइंट देखते हैं वो है परामर्श। सुनना, इसमें क्या होगा कि कोई सीनियर महिला पुलिस अधिकारी अलग अलग कॉलेज स्कूल में जाएगी, जहां पर महिलाओं को बताया जाएगा कि गुड टच बैड टच में क्या अंतर होता है, साइबर क्राइम क्या है, यौन शोषण, तो सबके बारे में पहले आप एजुकेट करो। और अगर कोई महिला को लगता है कि उससे संबंधित कोई ऐसी घटना हुई है या उसको कुछ सरकार को बताना है, तो द्वितीय चरण में इस हमर बेटी हमर मान योजना के अंतर्गत एक हेल्पलाइन नंबर विकसित किया गया, एक हेल्पलाइन नंबर जिसको कांटेक्ट करने पर आप सीधे कंप्लेन कर सकती हो, वो महिला कंप्लेन कर सकती है। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर छोटे-छोटे में लिखा है, शायद आपको दिख नहीं रहा हो, एक ऐप भी बनाएंगे इस योजना के अंतर्गत, तो ऐप से लॉगिन करके भी सरकार को अप्रोच किया जा सकता है। तो देखो पहला स्टेप क्या था, जागरूक करना। पहले बताओ तो भाई बच्चियों को कि क्या गलत अगर कोई चीज है तो वो क्या है, तो पहले एजुकेशन देना है। फिर उसके बाद अगर उनको कांटेक्ट करना है सरकार को तो हेल्पलाइन और ऐप के माध्यम से कांटेक्ट कर सकती हैं। और तीसरे स्टेज में क्या है कि जब भी ऐसा कुछ होगा कांटेक्ट किया जाएगा महिला के द्वारा तो तुरंत कार्रवाई की जाएगी। तो इसमें स्पेशल महिला पेट्रोलिंग, एक प्रकार से आपकी रैपिड एक्शन फोर्स, तो स्पेशल महिला पेट्रोलिंग की व्यवस्था है और साथ साथ महिला यहां पर कार्रवाई भी होगी, तुरंत एक्शन भी लिया जाएगा। तो यही है हमर बेटी हमर मान, है ना। तो हमर बेटी हमर मान योजना, छत्तीसगढ़ सरकार, सीएम कौन है, भूपेश बघेल। और हम देखते हैं उद्देश्य क्या है, तो स्कूल प्लस कॉलेज में पढ़ने वाली छात्राओं को bad touch, good touch, cyber crime, यौन शोषण, सभी मुद्दों पर जागरूक करना, यही एम है। तो अभी हमने सारे current affairs के क्वेश्चन खत्म किए हैं, लेकिन अभी हम लोग तेजी से इसका रिवीजन करने वाले हैं और उसके बाद ही क्लास को हम लोग खत्म मानेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आज का क्या था, तो हमने बोला कि किसे पीएम केयर्स फंड का ट्रस्टी बनाया गया है, तो रतन टाटा, करिया मुंडा जो हमने बोला डेप्यूटी लोकसभा स्पीकर है ना, उपाध्यक्ष लोकसभा के वो, और केटी थॉमस साहब कौन है, तो पूर्व न्यायाधीश। इन तीनों को बनाया गया है, तो उपयुक्त सभी इसका सही जवाब है, इन तीनों को बनाया गया है पीएम केयर्स फंड का ट्रस्टी। फिर कौन नॉर्थ चैनल पार करने वाले एशिया के पहले स्विमर, पैरा स्विमर बन गए, तो सत्येंद्र सिंह लोहिया साहब पहले पैरा स्विमर बन गए, ये भी हमने इसमें अच्छे से देख लिया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्या था, नेक्स्ट क्वेश्चन था पहला सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित करने की घोषणा अमेजॉन ने की है, राजस्थान में की है, और 420 मेगावाट का ये होने वाला है, ये भी हमने देख लिया था। आईएनएस निपुण और निस्तार को कहां से लॉन्च किया गया है, तो विशाखापट्टनम से लॉन्च किया गया है, डीप सी मिशन के लिए काम करेंगे, है ना। और हमने बात कर ली थी हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड जो विशाखापट्टनम में है उसने इसको बनाया है। फिर आरईसी को महारत्न कंपनी का दर्जा किया दिया गया है। भारत में कितने महारत्न हो गए, तो भारत में 12 महारत्न हो गए हैं। आरईसी मतलब रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन, और जो महारत्न होते हैं वो 5000 करोड़ रुपए तक का निवेश बिना सरकारी मंजूरी के कर सकते हैं। जो अभ्यास एक्सरसाइज है भारत और अमेरिका के बीच में, जो तटरक्षक बल है दोनों के, उनके बीच में हुई, कहां पर हुई, चेन्नई में ये हुई है। ये भी हमने इसका सही जवाब देख लिया था, चेन्नई में आयोजित हुई है। और अलग अलग अभ्यास भी हमने देख ली थी। वज्र प्रहार जो है वो स्पेशल फोर्सेस का होता है दोनों के देशों का, टाइगर ट्रायम्फ जो होता है डिजास्टर रिलीफ जो कोप इंडिया वायुसेना, रेड फ्लैग में अमेरिका और भी देशों को बुलाता है, और युद्ध अभ्यास थल सेना जो भारत और यूएस की है उनके बीच का होता है। नेक्स्ट WHO special programme पुरस्कार 2022 भारत को मिला, क्यों मिला, हाइपरटेंशन को कम करने के लिए।
मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने भारत के पहले डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व को अधिसूचित किया है? तमिलनाडु ने अधिसूचित किया है। ये वल्नरेबल यानी असुरक्षित कैटेगरी में फॉल करता है। कौन? डुगोंग फॉल करता है, ये हमने देख लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन हॉकी इंडिया के अध्यक्ष चुने गए हैं? तो दिलीप टिर्की साहब जो है वो हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष चुने गए हैं, है ना। हमने देखा इनको 2004 में पद्मश्री भी मिला है, ये भी हमने देख लिया। फिर हमने बोला एशियन पाम ऑयल अलायंस का पहला अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो पहला चुना गया अतुल चतुर्वेदी साहब को चुना गया है, एशिया पाम ऑयल अलायंस का अध्यक्ष चुना गया। नेक्स्ट हमने बोला भारत विद्या, भारत से संबंधित यहां पर चीजें पढ़ाई जाएंगी, पेड और फ्री दो कोर्स दोनों होंगे। निर्मला सीतारमण जी ने इसका क्या किया है, लॉन्च किया है, जबकि इसको बनाया किसने? तो भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट ने इसको बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोले हमर बेटी हमर मान योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? छत्तीसगढ़ ने शुरू की है। महिलाओं को अवगत करवाना, उनको अलग अलग प्रकार से यौन शिक्षा देना, इसके अलावा हमने देखा कि cyber crime, good touch bad touch, इन सब के बारे में पहले अवगत करवाएंगे, फिर वो अप्रोच कर सकते हैं सरकार को ऐप और हेल्पलाइन नंबर के माध्यम से, और फिर तुरंत कार्रवाई की जाएगी। ऐसा इस योजना में प्रारूप रखा गया। चले, तो मुझे उम्मीद है कि आज की current affairs की क्लास आपको अच्छी लगी। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे बिल्कुल निश्चित रूप से मिलेगा, बिल्कुल परेशान नहीं होना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दें। कैसे प्यार देंगे? तो लाइक करना है, शेयर करना है, उन तमाम लोगों तक पहुंचाना है जहां पे आपको लगा कि उनको भी इससे फ़ायदा पहुंचेगा। इसी आशा के साथ कि आपको वीडियो अच्छी लगी, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी है। मुझे उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। चलिए, तो आप सभी बच्चे जा सकते हो। Okay, bye bye, thank you, tata, see you again.